हेलो दोस्तों, और आप देख रहे हैं the job info. दोस्तों, हम बात करेंगे बिहार में आईटीआई के लिए। आईटीआई के लिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ चुका है। यदि आप दसवीं पास हो चुके हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आप दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं, ग्रेजुएशन है, आप यदि आईटीआई करना चाहते हैं तो आप ज़रूर करें, क्योंकि 2024 का यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म आ चुका है। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ से हम पूरे डिटेल से आपको बताएंगे कि देखिए रजिस्ट्रेशन डेट यहाँ पे स्टार्ट है आपका सात सात अप्रैल से 2024। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन क्लोजिंग डेट दिया गया है कि 5 मई। यहाँ पे आप ग्यारह बारह बजे, मतलब 12 बजे के लगभग यहाँ पे आप भर सकते हैं लास्ट डेट। और लास्ट डेट ऑफ पेमेंट दिया गया है यहाँ पे 6 मई तक, 6 मई तक लास्ट डेट दिया गया है। और ऑनलाइन एडिट का भी दिया गया है यहाँ पे 8 तक। यदि आप फॉर्म भरते हैं, कुछ गलती हो जाती है तो आठ पाँच दो हज़ार चौबीस टू ग्यारह पाँच दो हज़ार चौबीस तक आप इसको एडिट भी कर सकते हैं लॉगिन करके। जिस एप्लीकेशन आईडी पासवर्ड से आपने फॉर्म भरा है लॉगिन करके, उसी से लॉगिन करके आप इसको एडिट भी कर सकते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि आप जब भी फॉर्म अप्लाई करते हैं तो एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड कहीं पे लिख लें, सेव करके उसको रख लें। अब देखिए, हम पूरा एडवर्टाइजमेंट भी यहाँ से डाउनलोड करके देख सकते हैं, लेकिन उसकी ज़रूरत हमें नहीं है। अब इसमें अप्लाई करने के लिए आप दसवीं पास हैं। अब देखिए, जनरल बिहार के जो कास्ट हैं, जैसे में E B C, B C category, इनका यहाँ पे साढ़े सात सौ रुपये फॉर्म भरने के लिए लगेगा, ठीक है। इसके बाद S C S T candidate है, उनको मात्र सौ रुपये देना है, और विकलांग है तो आपको चार सौ तीस रुपये यहाँ पे पेमेंट करना है। अब देखिए, यहाँ पे मुख्य बातें हम जो है वो कर लेते हैं। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करेंगे। इसी वेबसाइट का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या, या आप लिख सकते हैं, डायरेक्ट भी ओपन कर लीजिए इस वेबसाइट को। ओपन करना वेबसाइट सीखिए, आप जाइए गूगल क्रोम में, वहाँ से भी जा कर के सीधे इसका नाम ये डालेंगे तो यही पेज आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाके क्लिक करेंगे। रजिस्ट्रेशन देखिए, रजिस्ट्रेशन आपको करना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आपको एप्लीकेशन और एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड मिलेगा। इसके लिए आपके पास दो चीज़ें होनी ज़रूरी है। एक तो आपके पास मोबाइल होना चाहिए, ठीक है ना, मोबाइल होना और ईमेल आईडी, ठीक है ना, ईमेल आईडी, क्योंकि जो आप फॉर्म भरेंगे उसका जो एप्लीकेशन नंबर होता है वो आपके मोबाइल पे आएगा और ईमेल आईडी पे आएगा, तो ये होना ज़रूरी है क्योंकि उसमें मांगता ही मांगता है। इसमें ज़्यादा कुछ रजिस्ट्रेशन में नहीं डालना रहता है। आप अपना नाम डालेंगे, पिताजी का नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालने के बाद सबमिट कर देंगे, आपको एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा और आपको एक पासवर्ड मिल जाएगा। वहाँ से पूरा प्रोसेस करेंगे आप फॉर्म भरने का, ठीक है। तो यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप भी बताया गया है कि किस तरीके से आप प्रोसेस अपना कर सकते हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाना है, क्लिक करना है। यहाँ पर दिया गया है कि ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर होना चाहिए। फिर लॉगिन, अब आपको एप्लीकेशन नंबर पासवर्ड मिल जाएगा तो लॉगिन करेंगे अकाउंट में, ताकि वहाँ पे अपना एप्लीकेशन पूरा फिलअप कर सके। एप्लीकेशन पूरा फिलअप करने के लिए आपके पास जो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पे क्या होना चाहिए, आपके टेंथ का जो मार्कशीट हो गया और सर्टिफिकेट हो गया वो होना चाहिए। और डॉक्यूमेंट अपलोड भी करना है इसमें, तो क्या क्या डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट रहेगा, जैसे सिग्नेचर आपका हो गया और फ़ोटो हो गया आपका। फ़ोटो जो होना चाहिए तत्काल का होना चाहिए, मतलब एक दो महीने के अंदर का होना चाहिए। फॉर्म पूरा फिलअप करने के बाद उसको रिव्यू कर लेंगे ताकि उसमें कुछ गलती तो नहीं आपने किया है। जब आप पूरा इसका रिव्यू कर लेंगे कि कुछ आपने गलती नहीं किया है, तब उसको सबमिट कर देंगे। सबमिट एंड सेव क्लिक करने के बाद आपको पेमेंट करना है। तो पेमेंट मैंने बता ही दिया कि किसी किसको कितना कितना करना है, तो ये पेमेंट आपको वहीं पे कर देना है। एप्लीकेशन को प्रिंट आउट करके हार्ड कॉपी उसका निकाल लेना है या कहीं पे सेव करके रख देना है, ताकि काउंसलिंग के समय उसका ज़रूरत आपको पड़ेगा। ठीक है, मेन यहाँ पे देखिए जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो उसमें आपको देखिए स्कैन करना है आपको फ़ोटो। तो फ़ोटो जो होना चाहिए आपका यहाँ पर दिया गया सौ के बी से कम का होना चाहिए। और यहाँ पे सिग्नेचर देखिए हिंदी इंग्लिश दोनों में करना है, वो भी सौ के बी से कम होना चाहिए। ठीक है, यदि आप खुद से आप फॉर्म भर रहे हैं तो ये सारी चीज़ें आप कर लेंगे। आधार कार्ड यहाँ पे दिया गया कि आधार कार्ड भी उसमें मांगा जाएगा, उसका नंबर उसमें डालने के लिए हो सकता है। और इसके बाद आपको देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ यदि पेमेंट करते हैं तो आपके पास ATM, credit card, net banking, UPI ये सब होना चाहिए, तभी आप खुद से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो ये है। और देखिए एक चीज़ मैं बता देता हूँ यहाँ पे दोस्तों, चलिए देख लेते हैं एडवर्टाइजमेंट में कि क्या दिया गया है। एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे है, यहाँ से हम लोग क्लिक कर देते हैं। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आप देख सकते हैं कि बिहार संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा परिषद यानी कि जो आईटीआई का पूरा यहाँ पे जो विवरण है वो सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे जो भी इंजीनियरिंग कॉलेज हो गया या बिहार में जो टेक्निकल जो शिक्षा होती है उसकी यहाँ पे पूरी जानकारी यहाँ पे दी हुई है। देख सकते हैं आप, BCEC board का ये वेबसाइट है। ठीक है, तो यहाँ पे पूरा दिया गया है प्रोसेस कि कैसे आपको फिलअप करना है। आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे दिए गए हैं, तो यहाँ से भी डाउनलोड करके सेम वही चीज़ें देख सकते हैं। जैसे बिहार में कोई भी जैसे फॉर्म आ रही है, जैसे ये आपका आईटीआई का आया हुआ है, तो आप देख सकते हैं यहाँ भी इस तरीके से दिया गया है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यही पेज ओपन होगा।
एडवर्टाइजमेंट हमने डाउनलोड कर लिया है। सारी प्रोसेस जो मैंने बताया वही चीज़ इसमें भी दी गई है, लेकिन एक चीज़ मैं बता देता हूँ आपको कि <clears throat> यहाँ पे देखिए मिनिमम एज जो होना चाहिए इसमें अप्लाई करने के लिए चौदह वर्ष होना चाहिए और मैकेनिक मोटर व्हीकल और मैकेनिक ट्रैक्टर के लिए आपका न्यूनतम उम्र सत्रह वर्ष होना चाहिए। यानी कि ये जो ब्रांच है इनके लिए अप्लाई करने के लिए आपके पास मिनिमम एज जो एज जो होना चाहिए मैट्रिक में आपके सत्रह वर्ष होना चाहिए, यानी कि सत्रह वर्ष आपका एज पूरा हो जाना चाहिए।